मेरा नाम हुआ मोहम्मद अहद रज़ा।
क्या लगता है कि शिक्षा मंत्री बने हैं, दूसरी तौर पे आप देख रहे हैं कि बिहार में जिस तरह से सीबीआई ईडी की रेड पड़ रही है जब से महागठबंधन की सरकार बनी है, कैसे देखते हैं इसको?
सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहूँगा। उसके बाद बता देता हूँ मैं, ये कोसी वासियों के लिए बहुत बड़ी उपलब्धि है कि मधेपुरा के सदर विधायक माननीय प्रोफेसर चंद्रशेखर यादव बिहार सरकार में इनको मंत्री बनाया गया है। ये बहुत ही खुशी की बात है। 27 अगस्त को अपने जन्मभूमि मधेपुरा आवागमन होने जा रहा है उनका, और बहुत लाखों की तादाद में लोग, कोसी वासी लोग, कोसी वासियों पूरे खुशी के साथ, हर्षोल्लास के साथ शामिल होने के लिए तत्पर हैं।
27 अगस्त यानी आपको दो तीन दिन बचे हुए हैं, क्या कुछ तैयारी हो रही है?
तैयारियां हो रही है। गर्ल्स हाई स्कूल पहले वो आएंगे, मतलब सहरसा, सहरसा में उनका प्रोग्राम होगा। सहरसा में प्रोग्राम होने के बाद वो उनका प्रोग्राम मधेपुरा में केशव कन्या हाई स्कूल में होगा।
यहाँ पे बात यह भी आ रही है कि हज़ारों की तादाद में बाइक जाने वाला है और कार्यकर्ताओं में काफ़ी जुनून है, काफ़ी जोश में है कि माननीय मंत्री जी, शिक्षा मंत्री वह मधेपुरा पहली बार शिक्षा मंत्री के रूप में आ रहे हैं, तो कैसा माहौल है? क्या कैसे देख?
देखिए, एक, एक, एक ये अभी बहुत बड़ी बात है मधेपुरा के धरती के लिए, मधेपुरा के लिए। ये पूरे बिहार में नाम, मधेपुरा का नाम रोशन हो गया है। इसके लेके यहाँ का पब्लिक, यहाँ का जनता इतना ज़्यादा खुश है कि वो अपना मतलब बिना बुलाए हुए जाने के लिए मतलब लाखों के लाखों लोग पहुँचेंगे और बाइक वगैरह, मोटरसाइकिल वगैरह तो हज़ारों के तादाद में रहेगा। फोर व्हीलर हमको लगता है चार चक्का चार सौ पाँच सौ के आसपास रहेगा।
तो काफ़ी तैयारी कर ली गई है।
हम्म, हम्म।
और आ, क्या लगता है शिक्षा मंत्री बदल गए, जिले की शिक्षा व्यवस्था ठीक होगी या पूरे बिहार की ठीक हो जाएगी?
पूरे सूबे की, पूरे बिहार की शिक्षा व्यवस्था को सही किया जाएगा। समय <clears throat> जो भी जो बहाली रुका हुआ है, जो रुका हुआ था वो बहाली होगा। उसके बाद जो है शिक्षक लोग को भी थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा, समय पे स्कूल आना, मतलब बच्चे लोगों को सही से पढ़ाना, इस चीज़ पे भी ध्यान दिया जाएगा।
आप आरजेडी के नेता हैं और हमेशा आप भी मधेपुरा ज़िले में सुर्खियों में बने रहते हैं, आरजेडी की बातों को बड़ी बड़े प्रमुखता से रखते हैं। एक यह भी सामने आ रही थी कि बात जो टीचर की बहाली की आप बात कर रहे थे, कुछ टीचर जो परीक्षार्थी है वह जब प्रोटेस्ट करने जाते हैं तो उन पे एसडीएम लाठी चार्ज करते हैं और बुरी तरह लाठी चार्ज करते हैं। हाथ में उनके तिरंगा रहता है, जो देश के झंडा है वह तिरंगा रहता है, उसका भी अपमान होता है। तो उसको आपकी सरकार थी, आपने रोका क्यों नहीं उस?
तेजस्वी यादव पहले भी बोल चुके थे कि जितने भी मतलब कि शिक्षक हैं उनसे ये रिक्वेस्ट किया गया था कि आप लोग शांति बनाए रखें, हम लोग का जो सरकार बना है वो नौकरी के लिए ही लड़ाई लड़ रहे हैं, रोज़गार के लिए, शिक्षा के लिए ही लड़ाई लड़ रहे हैं हम लोग। तो उसमें थोड़ा सा टीचर लोग को भी धैर्य रखना चाहिए था। दूसरी दूसरी बात है, वो एसडीएम जो है वो अपने वो किसी के इशारे पे ये काम किया है, जिसके कारण माननीय तेजस्वी यादव उस पर एक्शन भी लिए हैं और उसको अब अविलंब उसको उस चीज़ का उसको सज़ा दिया जाएगा।
चलिए माननीय शिक्षा मंत्री मधेपुरा आ रहे हैं, उनका जन्मभूमि है, कर्मभूमि है, तीन बार विधायक रहे हैं मधेपुरा सदर से ही, और जब शिक्षा मंत्री बने तो पूरे इलाके में, पूरे कोसी सीमांचल या यूँ कह ले पूरे बिहार में एक आशा के रूप में उन्हें देखा जा रहा है।